नमस्कार मित्रों, हेलो एजुकिशन पर आपनू स्वागत छे, पोश्ट विभाग मां खुबज सोना जेवी भरती आवी छे, अने एपन कोईपन परिक्षावगर सीधी भरती छे, दोड़न दस्पास ना गुण उपर तमारे आ भरती थशे, आवी भरती खास आवती नथी लगवग भरती यो हाल तमें जुओ छो तो परिक्षाव लेवाई छे, अने उच्या उच्या गूण मिलवनार व्यक्तिव नेज पसंद करवा मां आवे छे, परन्तु आ भरती मां तमारे कोई परिक्षा आपने नथी, कोई इंटर्वियू तो एकतो फोर्म भरवानो समय गालो, बिजू उमर मरियादा अने एमा केटली छुट्छा टाप्पा मा आवे छे, त्रीजू लाइकात नु धोरण शू रेसे, अने नियमो शू असे, चोथू पगार धोरण, पछी डोक्युमेंट कया कया जोई से, पछी फोर्म भरवानी फी अर्जी नी, फी केटली रेसे, परती ना बीजा केटलाक नियमो विश्य जोई सू, पछी जे ये पोस्ट नी परती छे, अनी कामगिरी शू रेसे, परती प्रक्रिया केविर इतनी थसे, डोक्युमेंट अपलोड करवाना हासे, तो येनी साइज केटला KB, के केटला MMB रेशे तो आ मुद्धाव नी अपने चर्चा करवानी छे आओ विगत्वर आपने जोहिए तो डाक सेवक ने कई-कई कामगीरी करवानी होचे तो स्टेंप अने स्टेशनरी नी वेचान मेल पोस्ट पोहचाडवाना कारियो सब पोस्ट मास्तर नी सौपली कामगीरी करवी पड़े चे टपाल मेलवी मोकलवी अने ट्रांस्पोर्ट नी लगती कामगीरी डाक सेवक आई बीपीपी पी इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक नुँ संचालन करभू टपाल सुविधावनु संचालन करभू रेकोड नी जालावनी लेफटोप इक्विपमेंट थी ओनलाइन व्याहरो सुनिस चीत करवा तता साधनों नी जालावनी इने पोस्ट ने लबती काम गिर गेज़स थी बीपी इम एतले के ब्रांच पोस्ट मास्टर है करवानी होय शे त्यार पची एबीपी एम एतले के आसिस्टन्ट पोस्ट मास्टर नी कामगीरी शुव आछे तो स्टेंप अने स्टेशनरी वेचान IPPB हेठलनी कामगीरी एटले के इंडियन पोष्ट पेमेंट बेंक हेठलनी कामगीरी त्यार बशी ब्रांच पोष्ट मास्ट्र दौरा फालवेल कोईपण कामगीरी करवानी रहेशे आदेश पर BPM एटले के ब्रांच पोस्ट मास्टर नी कमबाइन ड्यूटी निभावानी रहे शे हवे अरजी करवानो समय गाळो आपने जोईले तो अरजी फक्त ने फक्त ओनलाइन अज करवानी छे ओफलाइन कोई अरजी करवानी नथी फॉर्म भरवानी सरू आतने तारीक 21-12-2020 छे एटले के फॉर्म भरवाना सरू थाई गया छे अन्य अंतिम तारीक 21-2021 छे रात्री ना बार वाग्या शुदी फॉर्म भरीश रक्षो एना माटे नी वेबसाइट एपी पोस्ट डोट इन छे आ वेबसाइट पर जे तमारे फॉर्म भरवानू रहेशे उमर मरियाद आपड़े जोई लेए एटले के ओचाम ओची अडार वर्ष अने वधुमा वधू 40 वर्ष उमर होवी जोई ये आ उमर तो 21,2,2,2,2 विशनी स्थितिये गणा शे जो ओबीसी केटेगरी नो उमेदवार होई तो तेने त्रण वर्ष नी छूट चाट अपासे SC अने ST नो उमेदवार हसे तो येने 5 वर्ष नी छूट चाट अपवामा आवशे EWS उमेदवार ने कोई पन चूट चाट अपवामा आवशे नहीं अने खोट खापन वाले व्यक्ति हैशे तो तेने 10 वर्ष नी उमर नी चूट चाट अपवामा आवशे खाज अगत्यानू के जो खोटखापण वाले व्यक्ती OBC हसे तो एने 13 वर्ष नी चुटचाट आपवामा आवशे अने खोटखापण वाले व्यक्ती ST अत्वा SC हसे तो एने 15 वर्ष शुदिनी चुटचाट आपवामा आवशे लाइकात विशे जोईये तो व्यक्ती तोरण 10 पास होव जोईये साथे साथे गणीत गुजराती अने अंगरेजी विशे ना पासिंग मार्क होवा जरूरी छे आ त्रण विशे साथे पास करेलू होव जोईये साथे साथे एना पासिंग मार्क होवा जरूरी छे कम्पूटर नो पाया नो गणान होवू जरूरी छे अवे कम्पूटर ना पाया ना गणान विसे थोड़ू जोईये तो कम्पूटर नो कोर्स ओचाम ओचो साइट दिवस्य नो करेलो होवो जोईये ए सरकारी होई के खानगी सरकार मायन ने कोई पन संस्था माथी आ कोर्स करेलो होवो जोई ये दोरण 10 के दोरण 12 माँ वीशाई तरीके जो तमारे कोई पन सर्टिफिकेट रजू करवानी जरूर परसे नहीं एटले के दोण 10 अने 12 मां कम्प्यूटर विशे हसे तो कम्प्यूटर नो कोई पन कोर्स करवानी जरूर पडशे नई हवे पगार दोरण विशे जोई है तो पगार दोरण टी आर सी है एटले के टाइम रिलेटेड कंटिट्यूटी अलाउंस समय प्रमाणे तमने पगार मलवा पात्र रहे शे एमां बे लेवल छे लेवल वन मुझेब जो चार कल्लाक ने कामगीरी करवानी थाए तो एने 12,000 BPM मलशे अने ABPM ने 5 कल्लाक कामगीरी करवानी थाए तो 4,500 जिटलो पगार मलशे अने ABPM अने डाक सेवक माट्रे जो 4 कल्लाक कामगीरी करवानी थाए तो 10,000 पगार मलशे अने 5 कल्लाक कामगीरी करवानी थाए तो 12,000 जिटलो पगार मलशे आमा खास अगत्यानू के मौगवारी बथ्थू अने जे अलाउंस मले छे एने आमा एड करेला न थी एटले ए तमारे पच्ची सो थी बेहजार थी पच्ची सो जिटलू तमने ए मौगवारी अने अलाउंस मले सके छे अवे अरजी करवानी फी केटली रेशे तो जनरल, OBC अने EVS ना पुरूष उमेद्वारे 100 रूपिया फी बरवानी थाई छे SC, ST, PWD अने महिलाव माटे कोई पण फी बरवानी रेती नथी आफी फक्त ने फक्त ओनलाइन अत्वा तो एड़ पोस्ट ओफिस एज भरवानी छे क्याई ओफलाइन बीजे क्याई भरवानी थती नथी अवे पसंगी प्रक्रिया कई रितनी रेशे तो दुरण दस्माना पास गूण उपरज रेशे बीजा कोई पण उच अभ्यास ना गूण दुरण बार के पी एचडी के कोई पण दिगरी मेलविली होए तो एना गूण गणवाना रेता न थी साथे साथे कोई पण अनूबव होए गमे तेटला वरश्नो तो पन एने पण ध्याने लेवा मा आवशे नहीं मातर ने मातर दुरण दस ना गूण उपर जा भरती छे बीजी वस्तु के गणी वखा तो बे विद्यार्थियोंना मेरिट सर्खा थाए छे तो एवा संजुगों मा तेनी जन्मतारिखने आदारे जे विद्यार्थिनी उमर वदू होए तेने प्रायोरिटी आप्पामा आवशे हवे डोक्यमेंट अप्लोड करवाना छे एनि साइज जोई लिये तो तमाम डोक्यमेंट जेपीजी अथवा थो जेपीजी फोर्मेंट मा प्पर्शों तो दोरण 10 मानी मार्कशिट होई, केटेगरी सर्टिफिकेट होई, कम्प्यूटर प्रमान पत्र होई, के दिव्यांग नो सर्टिफिकेट होई, तो ए सर्टिफिकेट बसो के भी के ते थी ओची साइज मा होऊ जोई है, जो फोटो अपलोड करवानों होई, तो ए 50 के भी थी उची साइज मा हो जो य अने तमारी सई 20 के भी के तेधी उची साइज मा हो जो य ए अवे खास अगत्य भात के दुरण दस नी मार्कसृत मा जो जन्मा सब्सक के भी के तेथी ओछी हो वी जो अवे केटेगरी वाईस जग्याओ अई में बतावी छे के इवी एस मांटे बस सो एक छे ओबीसी मांटे चार सो बार चे पी डबलुडी ए अलग अलग विभाग छे पी डबलुडी ना ए प्रमाने अई भरती नी जग्याओ आपेली छे सी मांटे 63 चे 268 जिटली एस्टी मांटे चे अने अन्रिजर्व एटले के ओपन मांटे 838 म थाई अने टोटल 1226 जिटली जग्याओ अई परवानी छे अरजी करता समय कोई पण तमारे हेल्प नी जरूर पड़े अथवा तो कोई फौल्ट थाई तो तमारे फौन नंबर नहीं जे आप योशे एफौन नंबर संपरक करवानों रेश है जे हेल्प हलाइज नं नंबर छे औनि दुल कर लिवाल इसी direct करे लक्षो के जेथी हूँ एनो जवाब आपी शने तमारा प्रेश्णों नो सोल्यूशन लावानों में प्रयाद न चोकस करीशू हजी सदी जमें हमारे चैनल ने सब्सक्राइब ना करीए तो चैनल ने सब्सक्राइब करीए लो लाइक कर सो अन्य मित्रों सुदी शेर कर सो आपनो खुब खुब आबार